तुम लोग जानते हो कि प्रत्येक भाषा का उस भाषा के व्याकरण से गहरा संबंध होता है। एक व्याकरण ज्ञाता पिता ने अपने पढ़े लिखे पुत्र से प्रेम पूर्वक उपदेश देते हुए कहा था, यद्यपि बहुनाधीशे पठपुत्र तथापि व्याकरणम स्वजन स्वजनो मा भूत सकला शकला सकृत बेटा तुमने बहुत पढ़ा है, विद्वान हो गए हो, लेकिन व्याकरण पढ़ो ताकि तुम कहीं स्वजन को स्वजन न लिख जाओ, सकल को शकल न लिख जाओ और सकृत को शकृत न लिख जाओ। इसलिए किसी भी भाषा के साथ उस भाषा का व्याकरण पढ़ना आवश्यक आज हम तुम लोगों को अनिवार्य संस्कृत के अंतर्गत व्याकरण से संबद्ध अनुवाद पढ़ाएँगे। अनुवाद के प्रथम भाग में हम तुम लोगों को कर्ता के साथ क्रिया का प्रयोग बताएँगे। वास्तव में संस्कृत में सारे कर्ताओं को तीन पुरुषों में विभक्त किया गया है, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। और प्रत्येक पुरुष के कर्ता को पुनः तीन वचन में विभक्त किया गया है, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। अगर आप देखें तो यहाँ कर्ता इसको प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, इन तीन पुरुषों में विभक्त करके प्रत्येक को एक वचन, द्विवचन और बहुवचन तीन वचन में विभक्त किया गया है। इस प्रकार संस्कृत करता हुए सह तौ ते त्वम युवाम यूयम अहम आवाम वयम। सह का अर्थ है वह, तौ का वे दोनों और ते का वे सब। इसी प्रकार त्वम का अर्थ है तुम, युवाम का तुम दोनों और यूयम का तुम सब। उत्तम पुरुष के कर्ताओं में एक वचन अहम का अर्थ है मैं, आवाम का हम दोनों और वयम का हम सब। तुम लोग देख रहे हो कि नौ कर्ता हैं और इन्हीं नौ कर्ताओं के अनुसार संस्कृत में प्रत्येक धातु के नौ रूप बनते हैं क्रिया के। यहाँ पर सह तौ ते प्रथम पुरुष में है तो यहाँ लट लकार में प्रथम पुरुष में पठटति पठता पठनते। यहाँ मध्यम पुरुष में त्वम युवाम यूयम है तो मध्यम पुरुष में पठत पठसी पठथा पठत है। उत्तम पुरुष में अहम आवाम वयम है तो उत्तम पुरुष में पठामी पठावह पठामा है। इस प्रकार हम देखते हैं कि जितने कर्ता हैं उतनी ही क्रिया है और प्रत्येक पुरुष और प्रत्येक वचन के कर्ता के लिए उस पुरुष और उस वचन की क्रिया ही उपयुक्त है।
चूँकि लट लकार वर्तमान काल के लिए प्रयुक्त होता है, इसलिए जब वर्तमान काल का वाक्य बनाएँगे तो वर्तमान काल की क्रिया में कर्ता के साथ वर्तमान का लट लकार की क्रिया प्रयुक्त करेंगे। मान लो हम ये कहना चाहते हैं कि वह पढ़ता है तो वह यहाँ आप देख रहे हैं प्रथम पुरुष एक वचन का करता है और पढ़ता है ये वर्तमान काल की क्रिया है तो लट लकार का प्रयोग होगा, इसलिए प्रथम पुरुष एक वचन की क्रिया पठति का प्रयोग होगा और तब वह पढ़ता है, इसके लिए संस्कृत में वाक्य बनेगा, सह पठत। अगर हम ये कहते हैं, हम सब पढ़ते हैं तो हम सब के लिए आप देखें कि यहाँ हम सब के लिए उत्तम पुरुष बहुवचन का करता है, इसलिए उत्तम पुरुष बहुवचन की क्रिया पठामः पढ़ेंगे और तब कहेंगे वयम वयम पठामा। इसी प्रकार अगर हम अन्य कर्ता क्रिया का योग करते हैं तो जिस वचन और जिस पुरुष का करता है, उसी वचन और उसी पुरुष की क्रिया प्रयुक्त कर देंगे। यहाँ एक बात ध्यान देने की है, जितनी संज्ञाएँ हैं, चाहे वो व्यक्तिवाचक संज्ञाएँ हों, चाहे जातिवाचक संज्ञाएँ हों, और चाहे भाववाचक संज्ञाएँ वे सारी संज्ञाएँ प्रथम पुरुष कर्ता मानी जाएँगी और वे सब सह तौ ते के समान ही प्रयुक्त होंगे। कर्ता अगर एक वचन है संज्ञा तो सह के स्थान पर, द्विवचन है तो तौ के स्थान पर, और बहुवचन है तो ते के स्थान पर स्वीकार किया जाएगा। इस प्रकार अगर यह कहा जाए कि बालक पढ़ता है तो बालक प्रथम पुरुष एक वचन माना जाएगा और वो बालका होगा। और बालका चूँकि प्रथम पुरुष एक वचन है, इसलिए कर्ता क्रिया प्रथम पुरुष एक वचन पठति प्रयुक्त होगी।
इसी प्रकार जब हम वर्तमान काल से इतर भूतकाल की बात करते हैं तो लट लकार के स्थान पर हम लंग लकार का प्रयोग करेंगे और तब पठ धातु का रूप बनेगा अपठत अपठताम अपठन, अपठ अपठतम अपठत, अपठम अपठाव अपठाम। आप देखेंगे कि संस्कृत के नौ कर्ताओं में अगर हम ये कहें हम सब पढ़ते हैं तो हम सब के लिए यूयम है और यूयम मध्यम पुरुष बहुवचन का करता है। इसलिए यूयम के साथ मध्यम पुरुष बहुवचन की क्रिया अपठत का प्रयोग होगा। वय यूयम अपठत। यहाँ ये ध्यान देने की बात है कि जब हम लंग लकार में पठ का रूप देखते हैं तो अपठत के प्रथम पुरुष एक वचन में भी अपठत, और अपठत जब मध्यम पुरुष बहुवचन में लिखते हैं तब भी अपठत है, लेकिन यहाँ ता हलंत है और यहाँ ता हल नहीं है, ये ता पूरा है। इसलिए यूयम के साथ यूयम अपठत लिखेंगे। जब हम भूतकाल के स्थान पर भविष्यत काल की ओर बढ़ते हैं और जाऊँगा, खाऊँगा, रहूँगा, पढ़ूँगा, बैठूँगा, ऐसी बात करते हैं तो फिर हम संस्कृत में लृट लकार का प्रयोग करते हैं और पठ धातु के लृट लकार में रूप बनते हैं। पठिष्यति पठिष्यतः पठिष्यन्ति, पठिष्यसि पठिष्यथः पठिष्यथ, पठिष्यामि पठिष्यावः पठिष्यामः। और तब अगर हम ये कहते हैं मैं पढ़ूँगा, तो मैं के लिए हम देखते हैं कि कर्ता में मैं के लिए प्रथम पुरुष एक वचन है और यहाँ उत्तम पुरुष एक वचन है और यहाँ उत्तम पुरुष एक वचन की क्रिया है पठिष्यामि। इसलिए जब ये कहता हूँ कि मैं पढ़ूँगा तो अहम पठिष्यामि रूप बनेगा। अहम पठिष्यामि। इसी प्रकार अगर हम कहेंगे तुम दोनों पढ़ोगे तो तुम दोनों के लिए कर्ता का रूप बनेगा मध्यम पुरुष द्विवचन और तुम दोनों के लिए युवाम, इसलिए मध्यम पुरुष द्विवचन की क्रिया होगी पठिष्यथा और लिखेंगे युवाम पठिष्यथा।
इस प्रकार वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्यत काल, इन तीनों कालों में कर्ता के साथ क्रिया का योग तुम लोग, लोगों ने पढ़ा। अब ये देखिए, अब तक तुम लोगों ने केवल पठ धातु के साथ कर्ता का योग बनाया है। अब देखिए, खाद धातु है जिसका अर्थ खाना है, चल धातु है जिसका अर्थ चलना है, लिख धातु जिसका अर्थ लिखना है, पिब धातु जिसका अर्थ पीना है, गम धातु जिसका अर्थ जाना है, नी नय धातु जिसका अर्थ ले जाना है, दिश पश्च धातु है जिसको देखना है, बस धातु का अर्थ रहना है, क्रीड धातु का अर्थ खेलना है। अगर इन्हीं कर्ताओं के साथ देखें, सह पठति, अभी हमने पढ़ा वह पढ़ता है। अब वह खाता है तो पठति के जगह खाद का रूप चला लेंगे और खादत हो जाएगा, सह खादति वह खाता है, सह चलति वह चलता है, सह लिखति वह लिखता है, सह पिबति वह पीता है, इसीलिए सह गच्छति वो जाता है, सह पश्यति वो देखता है, सह क्रीडति वो खेलता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि हम इन्हीं धातुओं के आधार पर रूप चलाकर संस्कृत के नए नए वाक्य वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्यत काल में बना सकते हैं। बच्चों, इस प्रकार तुमने इस बार कर्ता के साथ वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्यत काल की क्रिया का प्रयोग पढ़ा। अगली बार जब हम मिलेंगे तो कारकों का प्रयोग हम लोग पढ़ेंगे।